समस्त प्रेमी भक्तजनों को मेरी ओर से सादर वैसे प्रेम नमस्कार। मेरा नाम है अमन और मैं स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel Shabad Manthan पर। दोस्तों, आप सभी से मैं महाभारत की उस घटना को साझा करना चाहता हूं जब भगवान श्री कृष्ण पांडवों का संदेशा लेकर हस्तिनापुर में दुर्योधन के पास शांति प्रस्ताव लेकर आते हैं और कहते हैं कि अगर न्याय देना है तो आधा राज्य पांडवों को दो, परंतु यदि इसमें भी बाधा हो तो सिर्फ 5 गांव दे दो, उसी में पांडव खुश रहेंगे। परंतु क्या होता है जब नाश मनुष्य पर छा जाता है, सबसे पहले उसका विवेक मर जाता है। दुर्योधन के साथ भी ठीक वैसा ही हुआ। भगवान के शांति प्रस्ताव को वह भगवान की कमजोरी समझ बैठा और खुद बांधने चला भगवान श्री कृष्ण को, उस असाध्य कार्य को साधने चला जिसको तीनों लोक मिलकर भी साध नहीं सकते। यह सुनकर, यह सब देखकर भगवान श्री कृष्ण अत्यंत क्रोधित हो जाते हैं और अपने विकराल रूप में आ जाते हैं। महारथियों से सुसज्जित वह सभा जैसे सन्न हो जाती है और वहीं पर भगवान श्री कृष्ण महाभारत के रण की घोर गर्जना करते हैं। तो आइए मेरे साथ आगे बढ़ते हैं उस वार्तालाप की तरफ, अपने विषय की तरफ, जहाँ से आप काफ़ी कुछ सीख सकते हैं और जहाँ से आप हरि के असली स्वरूप को पहचान सकते हैं। तो वार्तालाप शुरू होता है कुछ इस तरह से। वर्षों तक वन में घूम घूम, बाधा विघ्नों को चूम चूम, सह धूप घाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर। सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राय बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। दो नाय अगर तो आधा दो, पर यदि इसमें भी बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम। हम वहीं खुशी से खाएंगे, परिजन पर असी न उठाएंगे। दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका। उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला। जब नाश मनुज पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया। डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ा कर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। यह देख गगन मुझ में लय है, यह देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन झंकार सकल, मुझ में लय है संसार सकल। अमृतत्व फूलता है मुझ में, संघार झूलता है मुझ में। उदयाचल मेरा दीप्त भाल, भूमंडल वक्षस्थल विशाल। भुज परिधि बंद को घेरे हैं, मैनाक मेरु पग मेरे हैं। दिपते जो ग्रह नक्षत्र निकर, सब है मेरे मुख के अंदर। द्रग हो तो दृश्य अकांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख। चर अचर जीव जग शर अक्षर, नश्वर मनुष्य सुरजाति अमर। सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र, सतकोटि सरित सर सिंधु मंद्र। सतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, सतकोटि जिष्णु जलपति धनेश। सतकोटि रुद्र सतकोटि काल, सतकोटि दंड धर लोकपाल। जंजीर बढ़ाकर साध इन्हें, हाँ हाँ दुर्योधन बांध इन्हें। भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख। यह देख जगत का आदि सृजन, यह देख महाभारत का रण। मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख। मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख। सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। जीवा से कड़ती ज्वाल सघन, सांसों में पाता जन्म पवन। पड़ जाती मेरी दृष्टि जिधर, हंसने लगती है सृष्टि उधर। मैं जभी मूंदता हूँ लोचन, छा जाता चारों ओर मरण। बांधने मुझे तो आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। यदि मुझे बांधना चाहे मन, पहले तो बांध अनंत गगन। सोने को साध न सकता है, वह मुझे बांध कब सकता है। हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न पहचाना। तो ले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ। याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जय या कि मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भू पर वहनी प्रखर। फनशेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, विषबाण बांध से छूटेंगे। वायस श्रृगाल सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुज के फूटेंगे। आखिर तू भूषाई होगा, हिंसा का पर दाई होगा। थी सभा सन्न सब लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश पड़े। केवल दो नर न अघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे। कर जोड़ खड़े पर मुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय।